दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपनी storage को लेके? जैसे कि आपके पास कोई डिवाइस है तो उस आपकी जो Internal Storage रहती है वो full हो जाती है, लेकिन आप देखते हैं कि मैंने ना ही अपने फ़ोन में वीडियोस रखी हैं इतनी ज़्यादा, ना ही मैंने फ़ोटोज़ रखी हैं, ना ही मैंने कोई ऐसी फ़ाइल रखी है जिससे मेरी जो इंटरनल जो मेमोरी है, Internal Storage है वो full हो गई है, ठीक है। तो आप इस प्रॉब्लम से मतलब जूझ रहे हैं, तो आपकी storage बिल्कुल ही full हो गई है, लेकिन आपने अपनी storage में कुछ नहीं रखा है, फिर भी आपकी storage full हो रही है, ठीक है। तो आज मैं आपके लिए एक Solution लेकर आया हूँ, उससे जो है आप अपनी जो Internal Storage है उसको क्लीन कर सकते हैं, वो भी कुछ भी डिलीट, मतलब कि आप कुछ भी ऐसा कुछ डिलीट नहीं करेंगे जिससे आपको कोई प्रॉब्लम होगी, ना कि आपकी कोई पर्सनल फ़ोटो डिलीट होगी, ना ही पर्सनल वीडियो डिलीट होगी, ना ही पर्सनल कोई आपकी फ़ाइल डिलीट होगी, लेकिन आपकी Internal Storage जो वो क्लीन हो जाएगी। तो कैसे, बहुत ही अमेजिंग होने वाला आज का वीडियो, तो वीडियो मेरे यहाँ पे पूरा देखते रहिए। तो दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि मैंने आज अपना सेटअप पे के वीडियो शूट क्यों नहीं किया। तो दोस्तों मैं मैंने क्योंकि मेरे रूम में जो है अभी कुछ अंधेरा है, इसलिए मैंने बाहर आके जो है ये वीडियो शूट किया है। तो वीडियो क्वालिटी कैसी है आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिएगा। और दोस्तों करना कैसे है मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियो जो है अपलोड होती रहती हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों होता क्या है मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, ठीक है। आप अपने फ़ोन पे कोई भी फ़ोटो कैप्चर करते हैं, आप कोई वीडियो सेंड करते हैं, फिर लेते हैं, कोई म्यूज़िक सेंड करते हैं, तो क्या होता है आपके फ़ोन में एक डुप्लीकेट फ़ाइल बन जाती है। मतलब कि आप एक फ़ोटो क्लिक करते हैं तो उसकी एक डुप्लीकेट फ़ाइल जो आपके फ़ोन में क्रिएट हो जाएगी, लेकिन वो आपको शो नहीं होगी। तो वो शो कैसे होगी मैं आपको यहाँ बताऊंगा। वैसे ही आप किसी से मतलब म्यूज़िक सेंड करते हैं, मतलब म्यूज़िक कोई गाना सेंड करते हैं या फिर कोई वीडियो सेंड करते हैं अपने फ़ोन पे, तो उसका भी एक क्लोन बन जाता है। मतलब कि आपका डिवाइस एक स्मार्टफोन एंड्रॉयड डिवाइस है, मतलब कि कुछ भी सेंड करते हैं तो यहाँ पे आपकी कोई भी फ़ाइल सेंड की तो उसका एक क्लोन बन जाता है, जो आपको ऐसे शो नहीं होगा। आप फाइल मैनेजर में जाएंगे या फिर कहीं और जाएंगे तो आपको वो शो नहीं होगा। लेकिन आज मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा, उससे वो हर एक चीज़ शो हो जाएगी और आप उसे डिलीट भी कर पाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस ट्रिक को स्टार्ट करने से पहले जो है आपको क्या करना होगा, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, तभी ये वर्क करेगा। तो दोस्तों मैंने वो एप्लीकेशन ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोड करके रखी हुई है। तो चलो एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। तो एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन होगी। जब आप इसको पहली बार ओपन करेंगे तो ये जो है परमिशन वगैरह मांगेगा, तो आपने अलाउ कर देनी है। फिर क्या करना है उसके बाद, तो आपको यहाँ पे ऑप्शन आता है scan junk, full duplicate scan आता है यहाँ पर option, scan documents, scan pictures, scan video, scan audio, ठीक है। तो चलो हम पिक्चर पे क्लिक करते हैं। तो आप फुल डुप्लीकेट स्कैन भी कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे स्कैन पिक्चर पे करता हूँ, ठीक है। चलो स्कैन करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये स्कैन कर रहा है।
आपने वेट करना है, फिर देख सकते हो यहाँ पे यहाँ पे मेरी डुप्लीकेट फ़ोटोज़ जो हैं शो हो रही हैं। जैसे कि ये फ़ोटो है, लेकिन इसके ऊपर एक और डुप्लीकेट फ़ाइल है, ठीक है? तो ऐसे ही मेरे से बहुत सारी फ़ोटोज़ जो हैं उनका डुप्लीकेट यहाँ पे पड़े हुए हैं, जो आपको ऐसे शो नहीं होते हैं, यही एप्लीकेशन आपको शो कराएगी। तो उसके बाद करना है आपने डिलीट नाउ पे जाना है, ठीक है? डिलीट नाउ पे चले गए, फिर आपने यहाँ से ओके करना है। उसके बाद ये ग्रांट परमिशन मांगेगा, देखते रहिए यहाँ से क्या करना है। फिर उसके बाद ग्रांट परमिशन पे जाना है, ठीक है? फिर उसके बाद आपको इस तरह का पेज खुलेगा, फिर अलो एसेस टू डाउनलोड यहाँ पे क्लिक करना है आपने, फिर अलो कर देना है, ठीक है? अलो कर दिया, फिर आपकी फ़ाइल जो डुप्लीकेट फाइल थी यहाँ पे डिलीट हो गई। है ना कमाल की ट्रिक। और ये ट्रिक आप किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में से अप्लाई कर सकते हैं। तो मुझे तो ये ट्रिक काफ़ी बढ़िया लगी, मस्त लगी, और इससे जो है मेरी स्टोरेज बहुत ज़्यादा रिलीज़ हो गई। जैसे तो यहाँ पे इकतीस एम बी की फाइल यहाँ पे इकतीस एम बी स्पेस आपका और खाली हो गया। तो ऐसे ही आपकी फ़ोन में और भी बहुत सारी फाइल्स होंगी डुप्लीकेट, आप उन्हें स्कैन करें और डिलीट कर दें और आपकी Internal Storage बिल्कुल ही खाली हो जाएगी और आप इजीली अपने फ़ोन में डाटा सेव कर पाएंगे। तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो पे। So bye bye.